Hello my dear friends, welcome to our channel premamworldcivil. I am Prem Kumar. और इस वीडियो में हम लोग vision IAS का ये PT 365 2023 का जो अभी लॉन्च हुआ है 17 फेब को, ये इंग्लिश और हिंदी में हम लोग डिस्कशन करेंगे। ये अभी ही इंग्लिश में आया हुआ है और 27 तारीख को ये हिंदी में आएगा, बट इंग्लिश वाला ये जो रहेगा यहाँ देखिएगा मई 2022 से जनवरी 2023 तक का ये क्लासरूम स्टडी मटेरियल है, उसमें हम लोग ये टॉपिक देखेंगे। और इस टॉपिक में जो है आपको जो भी चीज़ें हैं उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे इंग्लिश में ये रिटर्न है बट हिंदी में मैं इसको बताऊंगा, बाइलिंगुअल डिस्कशन करेंगे। तो अगर if you are new to my channel please subscribe the channel and please like the video, it's my humble request. कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ये आप पूछिएगा। और यहाँ पे देखिए हम लोग एक अब्दुल कलाम का कोट से स्टार्ट करते हैं। इंतज़ार करने वालों को उतना ही मिलता है, इंतज़ार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग कोशिश से स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मैं I am also learner, तो अगर आप मुझसे कोई मिस्टेक हो तो आप उसको यहाँ पे कमेंट बॉक्स में जो है आप उसको बता सकते हैं, उसको हम लोग ये रेक्टिफाई करेंगे। और यहाँ पे मेरा बस यही मोटिव है कि सीखने और सिखाने में जो इंटरेस्ट और मज़ा आता है बस वही यहाँ पे करने का प्रयास है और कुछ मोटिव है नहीं बस। तो आप लोग भी अच्छे से इसको ये करेंगे कवर। तो यहाँ पे देखिएगा ये पॉलिटी वाला ये टॉपिक्स लॉन्च हुआ है, तो इसमें देखते हैं क्या-क्या टॉपिक है। इशू रिलेटेड टू कॉन्स्टिट्यूशन में आप देख सकते हैं E W S, O B C, U C C और ये hate speech, sedition, preventive detention और ये unlawful activities prevention act, phone tapping, right to forgotten, ये अदर इंपॉर्टेंट न्यूज, ये सब हम लोग पार्ट वन में कवर करेंगे। उसी तरह से ये कुछ कुछ टॉपिक ये पार्ट करके हम लोग ये बॉडीज़ वाला टॉपिक्स, ये सेंट्रल स्टेट रिलेशन, जुडिशियरी जो भी है सभी टॉपिक्स हम लोग करेंगे। और लास्ट में इसको मैराथन वीडियो या मास्टर वीडियो, मास्टर वीडियो नहीं या आप उसको स्प्रिंट वीडियो बोलिए, उसमें हम लोग इसको लाएंगे और उसको एक ही में मतलब कि दो घंटे तीन घंटे जितने का भी होगा उसमें पूरे को क्लब करके या आपको लोगों के लिए सहूलियत के लिए डाल दिया जाएगा। तो ये सारे टॉपिक्स हम लोग को पढ़ना है फ्रेंड। तो यहाँ पे लेट्स स्टार्ट, ये फर्स्ट नंबर टॉपिक्स हम लोग ये करते हैं। ये यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अगर टेस्ट सीरीज देना हो तो vision IAS का। तो चलिए यहाँ पे ये फर्स्ट टॉपिक्स का, ये टॉपिक में डिवाइडेड है, उसका फर्स्ट सब टॉपिक है economically weaker section E W S quota, जो कि बहुत ही अभी हाल ही में न्यूज़ में रहा था, आप लोग इसको देखे ही होंगे। तो यहाँ पे देखिएगा ये इससे ये वन हंड्रेड थर्ड जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है उसी में अमेंड करके ये आर्टिकल 15 का 6 और आर्टिकल 16 का 6 जोड़ा गया है। तो ये आप देख सकते हैं कि जो सिक्स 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 जो है ना वो ई डब्ल्यू एस से रिलेटेड ये चीज़ है। तो यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड, तो ये क्या कंटेक्स्ट है, ये न्यूज़ में क्यों रहा है। तो जो सुप्रीम कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है उसने एक वैलिडिटी जो है one hundred third constitutional amendment act का उसको अपहेल्ड कर दिया है, ठीक है। और जिसमें कि 10% कोटा देना था ई डब्ल्यू एस को एजुकेशन और पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, मतलब कि शिक्षा के क्षेत्र में और आपको रोजगार के क्षेत्र में 10% ये आपको रिजर्वेशन देना था। जनरल में से ही ई डब्ल्यू एस को लाया गया है। तो ये अलग से एक इकोनॉमिक क्राइटेरिया आगे हम लोग देखेंगे इसमें। देखिए ई डब्ल्यू एस कोटा के बारे में ये आप लोग देखने से पहले ये आर्टिकल 15 सिक्स देख लीजिए। इसमें 15 वाला क्या है तो ये बताता है एजुकेशन में इंस्टीट्यूशन जो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन उसमें कुछ रिजर्वेशन, तो ये आप लोग ये रीड कर लीजिए, वही चीज़ है। और 16 वाले में है आपको एम्प्लॉयमेंट या कोई पोस्ट या अपॉइंटमेंट करना है उसमें, और 6 अगर जुड़ा हुआ है तो ये आपका ई डब्ल्यू एस से रिलेटेड है। देखिए ई डब्ल्यू एस के बारे में अगर देखना है तो इसको ई डब्ल्यू एस का जो रिजर्वेशन दिया गया था, एक सिन्हो कमीशन था, सिन्हो इनका नाम याद रखिएगा, इन्हीं के रिकमेंडेशन पे ये ई डब्ल्यू एस का जो है रिजर्वेशन आया हुआ है फ्रेंड। तो ये जो भी है तो इसको याद रखना है। फिर देखिए वन हंड्रेड थर्ड ये अगर हम लोग आते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में, यहाँ पे देखिए 2019 में जो एक्ट आया था वो क्या कहता है कि रिजर्वेशन प्रोवाइड करता है E W S among non O B C and non S C S T. तो देखिए जो एस सी एस टी हैं उसको छांट दीजिए, जो ओ बी सी हैं उसको हटा दीजिए, तो उसमें से जो लोग बच गए तो उन लोगों में अगर मान लीजिए जिनके पास मतलब कि एक इकोनॉमिक इकोनॉमिक क्राइटेरिया है वो अगर फुलफिल करते हैं तो वो ई डब्ल्यू एस में आ जाएंगे, जनरल में नहीं ई डब्ल्यू एस में, तो उनको अलग से टेन परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा। देखिए ये फिफ्टीन सिक्स सिक्सटीन सिक्स हम लोगों ने ये देख लिया। तो ये both central and state government ये प्रोवाइड करता है रिजर्वेशन ई डब्ल्यू एस को। यहाँ पे देखिए allow state government to decide whether to provide reservation to E W S for appointment in state government job and admission to state government educational institution. तो देखिए यहाँ पे ये चीज़ जो है ये वन हंड्रेड थर्ड जो कॉन्स्टिट्यूशनल ये अमेंडमेंट एक्ट आया है टू थाउजेंड नाइनटीन वाला, ये स्टेट गवर्नमेंट को भी अलाउ करता है कि वो अपने वहाँ यहाँ के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में और वहाँ के कुछ जॉब्स में ये अपना दे सकते हैं ई डब्ल्यू एस को। यहाँ पे amendment article 15 to additionally permit government to provide for advancement of EWS up to 10% of seats may be reserve for such section for admission in educational institution. तो 10% जो है उसको रिजर्वेशन देना है, यही वाला बात है। Not applicable to minority educational institution. तो अब देखिए माइनॉरिटी का अगर कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है तो उसको नहीं देना है। आप लोग आर्टिकल नंबर ये कमेंट करिए, 29 है या 30 है, क्या है जिसमें कि माइनॉरिटी के बारे में है, जल्दी से आप लोग कमेंट करिएगा। तो ये देख सकते हैं आप लोग, amendment article 16 to permit government to reserve up to 10% of all post for EWS citizen. तो देखिए आर्टिकल 16 में आपको जो भी पोस्ट है, जो भी जॉब्स है, उसमें जॉब्स वगैरह में ये 10% का रिजर्वेशन देना है। तो ये सब आप लोग समझ सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये 2023 के लिए ये जो है आपका अभी का जो ये pt 365 का Polity आया है, तो और भी सब्जेक्ट आएगा तो हम लोग डिस्कस करेंगे, वो मैराथन वीडियो के रूप में ही लाएंगे। तो आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और हमारे जो एफर्ट है उसको आप लोग जरूर अप्रिशिएट करने का प्रयास करिएगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसके लिए देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोग जानते हैं, अगर मंथली ना कवर किए हो तो ये कर सकते हैं, अगर कवर कर लिए हैं मंथली तो ये भी कवर कर लीजिए, तो आपको सोने पे सुहागा हो जाएगा, सभी चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी। तो एग्जाम हॉल में वही तो होता है कि याद आ रही है कि नहीं चीज़ें, पढ़ा तो सब रहता है बट उसमें अच्छे से मार्क्स लाना और कॉन्फिडेंस रहना इसी से आता है। तो ये चीज़ है मेरी तरफ से सलाह कि अच्छे से इसको कवर करें।
और कुछ आप इम्प्रूवमेंट करने का विचार होगा तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे देखिएगा ये क्रीमी लेयर का एक कंसेप्ट आया था, ये ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर का भी आप लोग जानते होंगे। तो ये इकोनॉमिक क्राइटेरिया से आठ लाख का जो ऊपर आते हैं वो क्रीमी में आ जाते हैं, आठ लाख से जो नीचे का इनकम होता है वो नॉन क्रीमी लेयर आते हैं। यहाँ पे ये पढ़ सकते हैं आप लोग, ठीक। जो आठ लाख से ऊपर है वो रिजर्वेशन में ये नहीं कंसिडर किया जाएंगे। The term creamy layer was introduce by, ये किसके द्वारा, सत्यनाथन कमीशन इन 1971 में ये दिया गया था क्रीमी लेयर का ये कंसेप्ट, सत्तानम, सत्तानाथन, सत्यनाथन कमीशन। और other condition for reservation laid down in India, ये साहनी केस के द्वारा आया था, ये आप लोग पढ़ सकते हैं। फिफ्टी परसेंट कैप का जो है वर्टिकल रिजर्वेशन पे ये लगाया गया है कि फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का रिजर्वेशन नहीं देना है, बट ये ten percent E W S आने के बाद तो ये पार कर गया है, तो इस पर भी अलग से ये मुद्दा का ये मतलब कि चल रहा है। यहाँ पे देखिए there should be no reservation in the promotion में ये रिजर्वेशन का कोई कंसेप्ट नहीं है, इसको ध्यान रखना है। अगर यूपीएससी एक अलग से स्टेटमेंट बना दे ये रिजर्वेशन इन प्रमोशन, तो ये वाला गलत हो जाएगा स्टेटमेंट। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड। तो चलिए यहाँ पे देखिए E W S reservation in addition to existing reservation, जो भी already O B C S C S T को रिजर्वेशन दे रहा दिया जा रहा था उसके अलॉन्ग विथ ये ई डब्ल्यू एस का रिजर्वेशन आया है। ये पर्सन नॉट कवर अंडर ये S C S T and O B C, वहीं non S C S C and O B C वाला कंसेप्ट है। ये ग्रॉस इनकम आठ लाख से ये ऊपर नहीं है, मतलब कि कम है, तो वो ये रिजर्वेशन के ई डब्ल्यू एस में फ़ायदा ले सकते हैं। एंड दो है फाइव एकड़ ऑफ एग्रीकल्चर लैंड अगर है, पाँच एकड़ से ज़्यादा का आपको खेत है, तो आप उसमें नहीं आएंगे ये ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन में। Residential flat of one thousand square feet, अगर एक हज़ार स्क्वायर फीट का अगर है तो आप आ सकते हैं, उससे ज़्यादा का होगा तब नहीं आइएगा। यहाँ पे residential plot of hundred square yard, अगर सौ ये स्क्वायर यार्ड का अगर ज़मीन है तो उसमें आ सकते हैं, उससे ज़्यादा होगा। ये देखिए and above in notified municipality और two hundred square yards in other area. तो ये म्यूनसिपलिटीज़ में अगर दो सौ है, सौ है या सौ से ज़्यादा है तो नहीं आइएगा, दो सौ से अगर ज़्यादा है किसी अन्य एरिया में, मतलब कि गांव टाइप का, तो आप उसमें नहीं आइएगा। तो ये आप लोग याद रखना है, फाइव एकड़ से कम होना चाहिए, फाइव एकड़ तक चल जाएगा, थाउजेंड स्क्वायर फीट तक चल जाएगा फ्लैट का, और ये सौ स्क्वायर यार्ड ये म्यूनसिपल वाले में और दो सौ अदर वाले में, तो इतना ध्यान रखना है। की पॉइंट और सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट जो आया था ये जनहित अभियान versus union of India case दो हज़ार बाईस में अभी लेटेस्ट का न्यूज है। तो इसमें reservation on economic criteria alone did not violate basic structure of constitution. तो देखिए ये केशवानंद भारती केस आप लोग जानते होंगे, बेसिक स्ट्रक्चर नाइनटीन सेवेंटी थ्री वाला कंसेप्ट। तो इसमें अगर मान लीजिए ये जनहित अभियान, ये अभियान जो चला था दो हज़ार बाईस का ये केस, उसमें यह बात बोला गया था कि जो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के मतलब के तौर पर अगर आप रिजर्वेशन दे रहे हैं तो यह अकेला ही है, ये बेसिक स्ट्रक्चर को वायलेट नहीं करता, और भी चीज़ होनी चाहिए तभी ये वायलेट कर पाएगा। तो ये वाला चीज़ है। E W S is deemed a separate and distinct category, तो ई डब्ल्यू एस के अलग से एक कैटेगरी मान लिया गया है।
तो इस तरह से देख सकते हैं। Exclusion of S C S T S C B C, ये socially economic backward classes was a part of reasonable classification and necessary to avoid double benefit. तो ये डबल बेनिफिट नहीं मिले इसके लिए। ये reservation as a concept can not be ruled out in private institution where education is imparted. तो ये प्राइवेट वाले में ये देख सकते हैं आप लोग कि इसको रूल आउट नहीं किया जाना चाहिए। 50% rule formed in Indira Sawhney judgment 1992 का ये इंदिरा साहनी केस याद रखिएगा, मेंस में भी आप लोग ऐड कर सकते हैं। उसमें बोला गया था कि 50% से ज़्यादा का ये रिजर्वेशन नहीं दिया जाना चाहिए। ये had not been held to be inflexible and inviolable for all times so to come. It had applied only to S C, S T, S C, B C और O B C communities and not the general category. But general category में इसको नहीं किया गया था, इसीलिए ये 50% को कैप को आगे कर जाता है। अब देखिए सेकेंड हम लोग का सब टॉपिक है sub categorisation of other backward classes OBC के बारे में। तो ये देखने से पहले हम लोग देख लेते हैं अभी जो हम लोगों ने पढ़ा ना उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो देखिएगा ये आर्टिकल 15 का 6, आर्टिकल 16 का 6 ये देख सकते हैं, ये एक्ट वाला देख सकते हैं क्या चीज़ है। और फिर यहाँ पे अगर देखिएगा ये सथानाथन कमीशन का ये 1971 का याद रखना है, साहनी केस का याद रखना है नाम आपको, और ये क्राइटेरिया याद रखना है कि कितना कितना ये ई डब्ल्यू एस के लिए मिलना चाहिए, ये क्वेश्चन बना के पूछा जा सकता है। ये जनहित अभियान जो है यूनियन ऑफ इंडिया के वर्सेस में 2022 का केस, ये याद रखना है। बस इतना से आपका काम हो जाएगा। 50% कैप वाला ये ध्यान रखना है और कुछ अदर बातें जो मैंने बताया। चलिए ये हम लोग टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ये ओबीसी का सब कैटेगराइजेशन। तो यहाँ पे अगर ओबीसी का अगर ये देखिएगा कि क्या कंटेक्स्ट है, तो union cabinet gave the fourteen extension to the justice Rohini commission. देखिए इनका नाम याद रखना है रोहिणी कमीशन का। Set to the examine issues related to sub categorisation of OBC to submit it reports by July thirty first to twenty twenty three. देखिए अभी तो फरवरी चल रहा है, तो जुलाई दो हज़ार ये दो हज़ार तेईस तक ये उनको रिपोर्ट सबमिट करना है इंदिरा साहनी जी को, ये सॉरी ये रोहिणी कमीशन रोहिणी जी को। तो इसमें ओबीसी का क्या क्या और फर्दर क्लासिफिकेशन हो सकता है इस पर बात करना है। मोर और न्यूज़ पे हम लोग देखते हैं, ये कमीशन 2017 में बना था, ये आर्टिकल 340 के अकॉर्डिंग। तो आर्टिकल 340 क्या बताता है फ्रेंड, तो ये बात एम्पावर करता है कि आप कोई कमीशन बना सकते हैं, ये प्रेसिडेंट जो है कमीशन बना सकते हैं, अपॉइंट कर सकते हैं, investigate condition of socially economic backward classes के जो कंडीशन उसको चेक करने के लिए। तो ये सब आप देख सकते हैं। इन 2015 में ये N C B C had propose that OBC be divided into following three category. तो तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया था। तो उसको देखने के पहले हम लोग थोड़ा सा ये बैकग्राउंड देख लेते हैं। देखिए 1953 में सबसे पहले ये फर्स्ट बैकवर्ड कमीशन बना था, जो कि काका केलकर के मतलब कि अध्यक्षता में बना था। ये ध्यान रखना है आपको, काका केलकर उन्नीस सौ तिरपन। सेकंड बैकवर्ड कमीशन बना पीपी मंडल, मंडल कमीशन 1979, ये बहुत ही वीवीआई है, इसको स्टार मार्क याद कर लेना है। फिर 1992 में 27% रिजर्वेशन दिया गया आर्टिकल 16(4। तो देखिए 16(6 में अभी ओबीसी का, सॉरी ईडब्ल्यूएस का हम लोगों ने देखा, और 4 वाले में ये अगर ये ई डब्ल्यू एस और ये फोर वाला ओ बी सी। तो सिक्सटीन में, फिफ्टीन में क्या था, तो वो आपको एजुकेशन में था और सिक्सटीन में ये जॉब में था। तो ये वाला चीज़ ध्यान रखना है, सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन उन्नीस सौ बानवे में। और उन्नीस सौ बानवे में क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट आया, जो ही आठ लाख वाला जो मैंने बताया, और इंदिरा साहनी जजमेंट में निकल कर आया था नाइनटीन नाइन्टी टू में। इतना चीज़ ध्यान रखना है। अब हम लोग चले आते हैं फर्दर आगे कि कितना तरह का क्लासिफिकेशन है। तो आप अगर देखना चाहिएगा फ्रेंड तो ये देखिए, ये ईबीसी का ग्रुप ए है एक, ये एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस बोला जाता है। देखिए बिहार में अगर जाइएगा ना तो ईबीसी एक अलग कैटेगरी है। तो यहाँ पे देखिए एक मोर बैकवर्ड क्लासेस एमबीसी जिसको बोला जाता है, दो हुआ, और एक है backward classes BC group C. तो ये तीन क्लासेस में इसको डिवाइड किया गया है ये आपको ओबीसी को, तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। और ये आप लोग देख लीजिए, ये जो एक्सट्रीमली बैकवर्ड है उनमें क्या क्या चीज़ें दिया हुआ है। तो सोशल एजुकेशनल इकोनॉमिक बैकवर्डनेस ज़्यादा है इनका, ये ओबीसी के अंदर में ही। तो ये देख सकते हैं इसमें कुछ एब ओरिजिनल टाइप्स हैं, नोमेडिक हैं, सेमी नोमेडिक टाइप हैं, ये ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन को अपना जो फॉलो करते हैं। ये मोस्ट मोर बैकवर्ड क्लासेस में कौन है, तो कुछ वोकेशनल ग्रुप्स हैं जो कि ट्रेडिंग ऑक्यूपेशनल को ही चलाते आ रहे हैं अपने, जो भी चलता आ रहा है उनका पेशा। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा अच्छे कैटेगरी के हैं ये बीसी वाले में, तो ये चीज़ ध्यान रखना है। और यहाँ पे हम लोग आगे जाने से पहले ये देख लेते हैं, ये NCBC national commission for backward classes one hundred second constitutional amendment act आया था और इस समय एक बॉडी बनाया गया था। थ्री हंड्रेड थर्टी एट आर्टिकल ये बी के अंतर्गत बनाया गया था। ये उन्नीस सौ तिरानवे के एक्ट में स्टेचुरी बॉडी हो जाता है जो किसी एक्ट के अनुसार आता है, और वो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल होता है जो कॉन्स्टिट्यूशन में चर्चा है, अगर कोई एक्ट से आता है तो स्टेचुरी बॉडी, ये आप लोग पॉलिटी में पढ़ोगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक चेयरपर्सन होता है, एक वाइस चेयरपर्सन होता है और तीन अदर मेंबर होते हैं, मतलब पांच टोटल हो गए। इस चीज़ को याद रखना है। थ्री थर्टी एट बी में ये बनाने का प्रावधान है। प्रेसिडेंट बनाएंगे, warrant under his hand and seal उनके ही अंतर्गत बनेगा, उनके साइन और उनके मोहर से। देयर कंडीशन ये of service and tenure of notified by ministry of social justice and empowerment. ये मॉसजे जो है ministry of social justice and empowerment, ये जो मिनिस्ट्री इसी के अनुसार ये सोशल जस्टिस नाम ही याद हो रहा है आपको, अगर रिजर्वेशन में यही होंगे तो इनके अनुसार इनका टेन्योर फिक्स किया जाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जस्टिस रोहिणी कमीशन का कुछ मैंडेट है। तो extent of inequitable distribution of reservation benefit, तो जो रिजर्वेशन दिया गया सत्ताईस परसेंट या अट्ठाईस परसेंट जो भी, तो उसको देखना है कि कितना डिस्ट्रीब्यूशन जॉब में एजुकेशन में हो रहा है कास्ट के बेसिस पे। यहाँ पे ओबीसी का जो सेंट्रल का लिस्ट निकलता है कितना कास्ट इसमें आते हैं, ये सब चीज़ ध्यान रखना है। Work out the mechanism, criteria, norms and parameters in a scientific approach for sub categorization. OBC के सब कैटेगराइजेशन के लिए क्या नॉर्म्स होना चाहिए, क्या पैरामीटर होना चाहिए, क्या मैकेनिज्म होना चाहिए, क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, सभी पे वर्कआउट करना है। ये रोहिणी कमीशन का नाम आपको याद रखना है। तो यहाँ पे देखिएगा, तो अकॉर्डिंग टू एनसीबीसी इलेवन स्टेट या यूटी जो भी हैं, ये सब नाम आप देख सकते हैं। ये सब कैटेगराइज कर दिए हैं ओबीसी को रिजर्वेशन में, स्टेट गवर्नमेंट का जो भी इंस्टीट्यूशन है उसमें। तो और भी ये सेंट्रल वाले करने का अपना ये प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पे आप लोग जस्टिस रोहिणी कमीशन का नाम, एक कालका केलकर का नाम याद रखना है, ये मंडल जी का नाम याद रखना है नाइनटीन नाइनटी सेवेंटी नाइन में। और ग्रुप ए और ग्रुप बी, ग्रुप सी और एम बी सी, ये सब ध्यान रखना है तो आपका काम हो जाएगा। इतना ज़्यादा डिटेल आई थिंक नहीं पूछना चाहिए, बट हम लोग देख लेते हैं ये लोकल बॉडीज़ में रिजर्वेशन कैसे दिया जाता है। तो हाई कोर्ट डायरेक्ट किया था यूपी गवर्नमेंट को ये election immediately without reservation for OBC ये करने के लिए। और ये 243 U of constitution mandate the election to constitute a municipality shall be completed before expiry of its duration. Duration से पहले ही ये कंप्लीट कराना है। ये सब ये ट्रिपल टेस्ट कंडीशन को भी हेल्ड किया था ये हाई कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट ये मैंडेट किया था Krishnamurthy versus union of India 2010 में ये no reservation for backward class shall be provided in urban local bodies के पोल जो होता है उसमें नहीं दिया जाए ये रिजर्वेशन ओबीसी को। यहाँ पे देखिए ट्रिपल टेस्ट क्राइटेरिया क्या होता है, setup of a dedicated commission state government to gather data on backward of OBC in every local body. और ये तीन टेस्ट है, नाम ही तीन है, specify proportion of reservation in each local body. जो भी लोकल बॉडी है वहाँ पे कितना प्रोपोर्शन रिजर्वेशन दिया गया है इस पर ध्यान देना है ये रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे such reservation does not exceed 50% से ज़्यादा ये पास नहीं करना चाहिए reserve S C S T O B C together मिलाकर, ठीक। ये state UT not in position to fulfil triple test requirement, election to any of its local body can not be postpone beyond a statute period. यहाँ पे देखिए constitution provides for reservation for S C S S T in local body as per their population, state government are allowed to make decision on reservation for OBC. तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है ना वो अपने आप में मतलब कि उसको दिया गया है, अलाउ किया गया है कि आप कुछ डिसीजन ले सकते हो ओबीसी का रिजर्वेशन देना है कि नहीं देना है। तो आप लोग देखते होंगे मुखिया लोग का वोट होता है पंचायत में, अगर गाँव से आप हों तो वहाँ पर भी कभी ओबीसी का रिजर्वेशन, कभी ईबीसी का रिजर्वेशन, कभी महिला का रिजर्वेशन, कभी एस सी एस टी का रिजर्वेशन मतलब फिक्स कर दिया जाता है। तो यही वाला ये है स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है। और ये पचास परसेंट ज़्यादा नहीं होना चाहिए ये वाला पॉइंट। और बहुत जगह है कि ये नहीं अर्बन लोकल बॉडीज़ में नहीं दिया जा रहा है, तो ये सब चीज़ ध्यान दे सकते हैं। और अर्बन लोकल बॉडी ये एक मैंने अलग से वीडियो मेंस के लिए डाला हुआ है, आप लोग उसको भी देख सकते हैं और इसको भी हम लोग ये कवर करेंगे। तो चलिए इसको करते हैं हम लोग अर्बन लोकल बॉडी, ये सॉरी ये यूनिफॉर्म सिविल कोड। तो आपको पता ही है कि हमारा देश जो है एक मतलब कि विविधताओं का एकता का देश है, विविधताओं में एकता, तो यूनिटी इन डाइवर्सिटी जिसको बोला जाता है। तो इस चीज़ में हम लोग देखिए हमारे यहाँ इतना सारा लैंग्वेज है, कल्चर है, सभी का अपना मतलब कि धर्म है, तो उसके अकॉर्डिंग भी एक लॉ लाना ये बहुत ही मतलब कि मुश्किल काम है। आप आर्टिकल 44 को जानते ही होंगे उसी में, और गोवा ही एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है, तो पूरे देश में लागू किया जाना चाहिए कि नहीं, इसी सब पे बातचीत चला है। तो आप लोग देख सकते हैं ये न्यूज़ में क्या हुआ, रिसेंटली ये प्राइवेट मेंबर बिल ये आया था, यूसीसी इन इंडिया बिल दो हज़ार बीस वाज इंट्रोड्यूस, राज्यसभा में इंट्रोड्यूस किया गया था। ये बार बार ये मुद्दा चर्चा में ही रहता है, इसको देख लीजिए। ये एक ऐसा सिविल लॉ, ये मतलब कि एक ही रूल लागू किया जाएगा ऑल सिटीजन के जो भी इंडिया में है, उनका कोई भी पर्सनल मैटर होगा, मैरिज हुआ, डाइवोर्स हुआ, ये कस्टडी, एडॉप्शन, कुछ बच्चा को गोद लेना हो, इनहेरिटेंस हो, सभी में एक ही लॉ लगेगा। जैसे कि मुस्लिम लोगों का ट्रिपल तलाक है, हम लोगों में अपना कुछ और है, ये आपको तलाक देने का। तो ये सब चीज़ आपको ध्यान रखना है कि पूरे मतलब कि कंट्री में ये ला, लागू होना चाहिए कि नहीं। देखिए आर्टिकल 44 मैंने ऊपर ही बताया था, यही डीपीएसपी का ही पार्ट है और ये इस डीपीएसपी को नॉन जस्टिसिएबल है, मतलब कि ये आप कोर्ट में इसके लिए नहीं जा सकते हैं, इसके मांग के लिए फंडामेंटल राइट के लिए जा सकते हैं। तो ये वाला कंसेप्ट है, बेसिक है। ये कंकरेंटली पर्सनल लॉ जो है कंकरेंट लिस्ट में आता है, मतलब कि इसमें सेंट्रल और स्टेट दोनों इसमें काम कर सकते हैं। तो इसमें दोनों को एक तरह से मतलब कि कोऑपरेटिव होकर काम करना पड़ेगा, तभी जाकर काम होगा। तो इस चीज़ को आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग बैकग्राउंड देख लेते हैं फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिएगा प्री इंडिपेंडेंस में देखिएगा 1840 में ये लेक्स लोकी का रिपोर्ट आया था, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट के समय में, और ये यूनिफॉर्म लॉज ये क्राइम और एविडेंस और कॉन्ट्रैक्ट के लिए लागू करने का बात किया गया था। But personal laws of Hindu and Muslim were ये इंटेंशनली लेफ्ट टू देम। तो ये चीज़ कर दिया गया था क्राइम से रिलेटेड या कुछ एविडेंस से रिलेटेड, बट हिंदू और मुस्लिम का जो कुछ पर्सनल लॉ था उसको कुछ ये हेर फेर नहीं किया गया था, उन लोगों को अपने आप में छोड़ दिया गया था कि आप लोग अपने अनुसार ये मैनेज करिए। ये 1941 में आज़ादी से छः साल पहले मानिए ये बी एन राव कमेटी बना, वो हिंदू लॉ को कोडिफाई किया और वीमेन को इक्वल राइट दिया था। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ये बी एन राव का नाम और हिंदू लॉ। यहाँ पोस्ट इंडिपेंडेंस में अगर आइएगा तो यहाँ पे देखिएगा एक सब कमेटी बना फंडामेंटल राइट पे, सरदार वल्लभ भाई पटेल उसका हेड कर रहे थे। और यहाँ पे UCC was not within scope of fundamental right, तो ये यूसीसी जो है फंडामेंटल राइट नहीं में नहीं है, ये इन्होंने बोला। और स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 आया, तो ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग ये पढ़े भी होंगे बहुत ज़्यादा। बी आर अंबेडकर का ये सब में ये योगदान था, ये जो भी आपको हिंदू लॉ आया तो इसमें पास कराने में। तो सिविल मैरिज का एक फॉर्म आया to any citizen irrespective of religion, तो कोई भी धर्म को हो लेकिन एक सिविल मैरिज का एक कंसेप्ट लेकर आया गया कि इस तरह से मतलब शादी होगी या जो भी है। तो यहाँ पे देखिए ना उन्नीस सौ पचपन छप्पन में ये four Hindu code bill pass किया गया, ये यही बी आर अंबेडकर का बहुत प्रयास रहा इसमें। ये आप लोग जानते ही होंगे बी आर अंबेडकर को लोग केवल दलितों का मसीहा बोला जाता है, हिंदू में भी इन्होंने बहुत ज़्यादा औरतों के लिए, वीमेंस के लिए एम्पावरमेंट का काम किया है और बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी है ये यूसीसी पे, तो आप लोग उसको भी ये टाइम टू टाइम देख सकते देख सकते हैं। और देखिए यहाँ पे current status of personal laws in India में जान जाना है आपको, तो उससे पहले ये देखिए शाह बानो का केस आया था उन्नीस सौ पचासी में। फिर आपको जॉर्डन ये Diengdoh versus S C Chopra 1985, Sarla Mudgal case उन्नीस सौ पंचानवे, सरला मुदगल का जरूर नाम याद रखिएगा, और शाह बानो का। ये parliament should outline the contours of a common civil code as it is an instrument that facilitate national harmony and equality before law. तो नेशनल हार्मोनी बना रहा है और लॉ के सामने सभी इक्वल रहे हैं। तो शाह बानो केस में यही ट्रिपल तलाक का इधर से बात उठा था। यहाँ आप देख सकते हैं ये जॉर्डन दिंगदेव देह वर्सेस एस सी चोपड़ा, ये बोला गया था कि need for framing uniform code for marriage and divorce, ये कोर्ट के द्वारा ये बात उठा था कि डाइवोर्स और मैरिज के लिए यूनिफॉर्म कोड लाया जाए। यहाँ पे देखिए सरला मुदगल केस में ये reiterated the need for parliament to frame UCC, मतलब कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए पार्लियामेंट में मुद्दा उठा।
Help cause of national integration by removing ideological contradiction. देखिए यूसीसी लाने का क्या फ़ायदा है, क्या घाटा है, ये सब आप लोग मेरे उस वीडियो में जाकर देख सकते हैं, मैं आई बटन में देने का प्रयास करूँगा। तो ये सब थोड़ा स्टेटिक हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग करंट देख रहे हैं। तो आपको पता ही है अगर एक लॉ लग जाएगा तो सभी लोगों में जो है एक मतलब कि क्लोजनेस का सेंस आएगा कि एक ही इंडिया के लोग हैं, सभी लोगों का धर्म का मतलब कि एक तरह से मतलब कि मैच करने लगेगा, सभी लोग का एक ही क्राइटेरिया हो जाएगा कि किस तरह से ये सब लॉ लागू करना है पर्सनल मैटर में। तो इससे फ़ायदा होगा, नेशनल इंटीग्रेशन होगा, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और आपको एक और है ये जिसमें कि ट्रिपल तलाक को ये किया गया, आप लोग कमेंट बताइएगा, अभी का लेटेस्ट न्यूज़ है ये, किस जजमेंट आप लोग बताइएगा। देखिए current status of personal laws in India में डिफरेंट रिलीजियस कम्युनिटीज़ हैं, तो ये बहुत सारा अपना अपना सिस्टम है, पर्सनल लॉ है उनका। तो इस पर आपको मतलब कि ये किया जाना चाहिए कि नहीं, इस पर आपको आर्गूमेंट इन फेवर और अगेंस्ट में लिखने के लिए भी पूछा जा सकता है यूपीएससी में। इस करंट को स्टैटिक से भी आप लोग जोड़ कर देख सकते हैं। देखिए जैसे हिंदू पर्सनल लॉ है, चार बिल में Hindu marriage act, Hindu succession act, Hindu minority and guardianship act, Hindu adoption and maintenance act. Hindu also include Sikh को भी लेता है, जैन को भी लेता है, बुद्धिस्ट को भी लेता है, ठीक, इस लॉ में। यहाँ पे देखिए मुस्लिम पर्सनल लॉ है जो कि expressly recognise in India in act such as Shariat application act. देखिए उनका शरीयत का लॉ होता है, ये आप लोग जानते ही होंगे शरीयत का नियम। And dissolution of Muslim marriage act, ये मुस्लिम लोग का है। तो देखिए इस सभी को अगर मिलाकर एक किया जाएगा तो ये बन पाएगा आपका यूसीसी। तो यही सब चीज़ है। Some secular laws as well, यहाँ पे स्पेशल मैरिज एक्ट जो है ये सेकुलर एक्ट है, सभी के लिए है। गार्जियंस एंड वार्ड्स एक्ट है जो कि right and duties of guardian के बारे में बताता है, और ये इंटर रिलीजन मैरिज कैसे होगा ये स्पेशल मैरिज एक्ट में लिखा हुआ है। मान लीजिए कोई हिंदू है और कोई मुस्लिम है, या कोई मान लीजिए आपका क्रिश्चियन है, कोई हिंदू है या कोई मुस्लिम है, कोई एक दूसरे मतलब अलग अलग धर्म के हैं, शादी करना चाहते हैं, तो स्पेशल मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग ये शादी होता है। देखिए गोवा है जो कि present only state in India with UCC, मैंने शुरू में बताया था। पोर्तुगीज सिविल कोड आया था एटीन हंड्रेड सिक्सटी सेवन, ये इंप्लीमेंटेड आफ्टर ये India annex the territory in nineteen hundred sixty one, तो उन्नीस सौ इकसठ में ये अनेक्स कर लिया गया, तो अभी ये अभी तक ये लागू है। इरिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन और एथनिसिटी ऑफ कम्युनिटी, तो कोई भी रिलीजन हो गोवा में आपको ये सिविल कोड जो भी है Portuguese civil code eighteen hundred sixty nine continue है, ठीक है। ये however Portuguese code is not completely ये यूसीसी, ये पूरा यूसीसी नहीं है बट उसमें यूसीसी का बहुत सारा प्रोविजन है। तो इतना सारा चीज़ हम लोगों ने देखा, तो इसको हम लोग देख लेते हैं कि क्या चीज़ें याद रखनी है फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिएगा, तो सबसे पहला चीज़ ये लेक्स लिक्की को रिपोर्ट एक ध्यान दे सकते हैं, ये आप लोग वल्लभ भाई पटेल का भी आप ध्यान दे सकते हैं थोड़ा सा। और अगर चाहिएगा तो यहाँ पे एक ये चीज़ है, बी एन राव कमेटी का नाम ध्यान दे सकते हैं नाइनटीन फोर्टी वन का। और ये यहाँ पे देखिए ये शाह बानो केस, ये मुदगल केस का नाम याद रखना, आर्टिकल 44 डीपीएसपी याद रखना है। और ये पोर्तुगीज वाला ये ध्यान रखना है, अगर दे दिया तो यूपीएससी के स्टेटमेंट में, तो ये ध्यान रखना है आपको। और ये गोवा ही ओनली स्टेट है जहाँ पे वो लागू है, तो इस चीज़ को आपको मतलब कि अच्छे से ये करना है। चलिए फ्रेंड, हम लोग हेट स्पीच देख लेते हैं कि हेट स्पीच में क्या ये चला है ये Current Affairs में न्यूज। तो यहाँ पे अगर देखिएगा फ्रेंड, तो एनसीआरबी, ये नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के अकॉर्डिंग ये रिपोर्ट है कि 500% राइज किया है case under hate speech law in seven year. सात साल में अगर देखा जाए फ्रेंड तो ये 500% ये इंक्रीज कर गया है ये हेट स्पीच। तो हेट स्पीच का मतलब है किसी को गाली देना या कुछ मतलब कि हेट से रिलेटेड बात करना। Hate speech has not been defined in any law in India. देखिए इसका कोई डिफिनेशन नहीं है किसी भी नियम में, ये आप कॉन्स्टिट्यूशन में भी देख सकते हैं। Hate speech generally incitement to hatred primarily against a group of person dealt with IPC section, ये 153 एंड 295 ये एक्सेट्रा में ये सब चीज़ें हैं। तो जो इंडियन पिनल कोड है उसके सेक्शन ये 153 है, 295 ए में ये सब चीज़ हैं। किसी ग्रुप के आप अकॉर्डिंग मतलब कि अगेंस्ट में कुछ हेट स्पीच दे दिए, कुछ मतलब कि गाली गलौज या कुछ भी अलग से मतलब कि दर्द वाला चीज़ आप बोल रहे हैं, उनको ताना मार रहे हैं, ये सब टाइप का चीज़ें इसमें इंक्लूड है। ये देखिए हेट स्पीच से रिलेटेड क्या क्या है, ये हम लोग पास लेजिस्लेशन, लेजिस्लेशन है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में अगर देखना चाहिएगा तो डायरेक्टली हेट स्पीच नहीं है, बट ये 19 के 2 आर्टिकल जो है उसमें दिया गया है कि सभी के पास फ्रीडम ऑफ स्पीच है एंड एक्सप्रेशन है, but subjected to reasonable restriction. यही तो यूपीएससी में एक बार पूछा हुआ भी क्वेश्चन था क्या कि हम लोग के पास किसी भी तरह का विकास करने का आज़ादी है, 2020 में शायद पूछा था, बट वही रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन होना चाहिए। ये बीपीएससी मेंस में भी आया हुआ क्वेश्चन है। ये एक हाथ से आपको फंडामेंटल राइट दिया है और एक हाथ से छीन लिया गया है, तो यही वाला चीज़ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लिखा जाता है। और यहाँ आप देख सकते हैं पब्लिक ऑर्डर, डिसेंसी और मोरालिटी को मेंटेन करते रहना है। तो इसी में आ जाएगा कि आप किसी को ये हेट स्पीच नहीं करें, ये किसी को अलग को परेशान नहीं करना है, आपका तो आज़ादी है ही, बट किसी और को भी आज़ादी पे ये इफेक्ट नहीं करना है, इस चीज़ को ध्यान रखना है। चलिए ये इंडियन पिनल कोड अगर देखा जाए 1860 का, तो उसमें ये क्या चीज़ है, सेक्शन 153 है, ये 153 बी, 298 बी, ये 298 टी टी सी, ये इसमें क्या है, स्पीच और words that could create mischief और आउटरेज रिलीजियस बिलीफ्स, किसी के धर्म से मतलब कि हानि पहुंचाए या किसी के निष्ठा को ये हार्म करे, तो ये नेशनल इंटीग्रेशन को भी हार्म करे, तो ये सब हेट स्पीच में आएगा। यहाँ पे R P A nineteen fifty one representation of people act में भी सेक्शन 8 में दिया हुआ है, सेक्शन 123 के 3 ए में, सेक्शन 125, कितना भी याद करिएगा ये बहुत सारी याद नहीं रहेगा, बस ये ध्यान रखना है आर पी ए में भी है, I P C में भी है और 19 के इससे रिलेट कर सकते हैं। तो ये चीज़ें अगर रिलेट कर रहे हैं तो यूपीएससी का क्वेश्चन बन जाएगा, इतना ज़्यादा ये सेक्शन में नहीं पूछता है, बट ये देख लीजिएगा यहाँ पे।
ये रिलीजन, रेस और कास्ट और कम्युनिटी लैंग्वेज पे ये चीज़ों को आपको मतलब कि किसी को ये गाली गलौज या कुछ भी दुश्मनी या कुछ नहीं करना है, ये कोई भी गलत चीज़ नहीं बोलना है, हेट स्पीच नहीं करना है, ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और कोई भी पर्सन सेक्शन आठ में दिया गया इलेक्शन में कंटेस्ट होने से उसको रोक दिया जाएगा अगर वह कुछ ये एक्ट में illegitimate use of freedom of speech and expression में अगर ये मतलब कि शामिल है, इंक्लूड है, मतलब किसी को मान लीजिए कि ये कुछ कहा सुनी कर दिया हो मतलब कि खतरनाक वाला, तो ये नहीं होंगे वोट में खड़ा। तो यह सेक्शन आठ है, इसको फॉलो आई थिंक करते कहाँ है लोग, बट ये चीज़ दिया हुआ है। देखिए नाइनटीन फिफ्टी फाइव का प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक्शन सेवन में पिनलाइज किया गया है ये इंसाइटमेंट या इंकरेजमेंट ऑफ अनटचेबिलिटी। अगर मान लीजिए किसी को छुआछूत से आप ये किसी को जैसे मान लीजिए आप डोम है, चमार है, उसको बोल दिए कुछ, तो ये सब टाइप का चीज़ अब नहीं चलेगा। ये सब सेक्शन में लिखा हुआ है, आप किसी को मतलब कि कुछ ऐसा बोल नहीं सकते हैं जिससे कि उसको अपने मतलब कि ठेस पहुँचे ये बाई साइंस। और कोई भी ये मतलब कि आप कोई इशारा से भी नहीं बोल सकते हैं, विजुअल रिप्रेजेंटेशन या किसी भी तरीका से नहीं कर सकते हैं, सब पे रोक है ये चीज़ है। और यहाँ पे देखिए hate speech can be conveyed through any form of expression. देखिए तो इसमें आप जैसे कि किसी को आप ट्रोल कर रहे हैं, किसी सोशल मीडिया पे कुछ भेज रहे हैं, कुछ ऐसा मैसेज जिसमें कि उसका अपना मतलब कि कोई भी रिलीजन कास्ट कुछ भी से भी आप हेट स्पीच अगर करना चाह रहे हैं तो आप उसके अंतर्गत आ जाएंगे ये लेजिस्लेशन में। कोई कार्टून अगर अच्छा मतलब कि ख़राब बना रहे हैं, कोई मेम्स बना रहे हैं, कोई ऑब्जेक्ट, कोई गेस्चर या सिंबल कुछ बना रहे हैं मान लीजिए धर्म से रिलेटेड, तो ये सबको डिसमिनेटेड ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में ये कंसिडर किया जाएगा हेट स्पीच में। तो ये बस यही याद रखना है कि किसी लॉ में डिफाइन नहीं है, बट इसके लिए बहुत ही केस बढ़ रहा है तो कुछ ये निकाला जाएगा। एनसीआरबी का रिपोर्ट आया हुआ है, ये देख सकते हैं आर्टिकल नाइनटीन टू आईपीसी का एटीन हंड्रेड सिक्सटी आरपीए का देख सकते हैं, और सिविल प्रोटेक्शन राइट का ये देख सकते हैं। इतना सारा चीज़ है इसमें। और यहाँ पे फ्रेंड ये अगर चाहिएगा तो सेडिशन वाला टॉपिक जो है हम लोग नेक्स्ट में कवर करते हैं। Thanks for watching, all the best. Subscribe करिए चैनल को।